अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हमारा Class 1st में हम इंग्लिश अल्फ़ाबेट पढ़े थे, ठीक। तो पहले हम थोड़ी सी उसको रिवाइज़ कर लेते हैं कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट क्या होते हैं। पहली और इम्पॉर्टेंट बात जो हम आपको बोला था कि अल्फ़ाबेट, अल्फ़ाबेट इसका कोई प्लूरल नहीं होता है और अल्फ़ाबेट कहते हैं ये होता है ग्रुप ऑफ लेटर्स। क्या होता है? ग्रुप ऑफ लेटर्स। ये नहीं कि group of letters, group of only 26 letters, group of only 26 letters. वो 26 लेटर अभी हम पढ़े हैं, पढ़ रहे हैं, ग्रुप ऑफ 26 लेटर्स। जब 26 लेटर्स का जो ग्रुप होगा उस ग्रुप को हम कहेंगे अल्फ़ाबेट। तो अल्फ़ाबेट के अंदर हमने लेटर्स देखे थे, क्या देखे थे? तो पहले हमने, पहले शिफ्ट में हमने याद किए थे कौन कौन सा लेटर किया था। एक हमने ए किया था, बी किया था, सी किया था, डी, ई, एफ, ठीक, यानी 1 2 3 4 5 6। तो ये सारे हमने जो देखे थे ये कि कौन सा केस था? They were of capital, upper case या कैपिटल लेटर्स जिनको हम कहते हैं, यानी इनको हम कहते हैं कैपिटल लेटर्स या अपर केस भी कहते हैं। कंप्यूटर की लैंग्वेज हम इन्हें अपर केस कहते हैं, बट इस तरह हम इनको कैपिटल लेटर्स कहते हैं। तो आज हम आपको याद होगा कि इसको हमने लिखा, ये पढ़ा था क्या, A B C D E F, ठीक है ना, ई एफ। तो आज हम इससे आगे पढ़ेंगे और कितने लेटर, ये कितने पढ़े थे हमने, 3, और 3 कितने होते हैं, 6। तो 6 नए लेटर हम पढ़ेंगे। पहले इनको भी साथ लिखेंगे ताकि हमें ये याद रहें। A B C D E F, ये तो हम ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं। हम इनको लेटर को आइडेंटिफाई भी, जिस तरह मैं आपको सिखाया है कि आपने, आपने क्या करना है, आपने अपनी कॉपी पे अलग-अलग इस तरह या रफ, रफ जो आपके पास होती है उसे काट के, यानी इस तरह ए बनाना है, फिर अगर उसी, इसी तरह, अ, मतलब कैंची से बी बनाना है या सी बनाना है या डी बनाना है, या अगर उस तरह नहीं तो आप इसकी बार-बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। यानी इस तरह ए बी सी लिख के उनको सर्कल करके फिर इनमें आप कलर्स भी कर सकते हैं। यानी इस तरह अगर यहाँ पे एक है इसको आप वाइट में कलर कर सकते हैं। तो ये आप अच्छी तरह लिख भी सकते हैं और इनको पढ़ भी सकते हैं। तो आज हम इनके आगे के पढ़ेंगे क्या क्या, A B C D E F. आज जो हम नया लेटर पढ़ने जा रहे हैं ये सी ही की तरह होता है, यानी राइटिंग में अगर इसकी राइटिंग हम यहाँ देखेंगे यानी ये बनाने का जो हमारा राइट जब करते हैं, हम इसको जब लिखते हैं, बिल्कुल आसान होता है। ये यहाँ तो ये बड़ा मुश्किल दिखता है। इस तरह सी बनाया तो इधर से यहाँ पर सेवन बनता है, ठीक है ना? यानी यहाँ से सी और इधर से सेवन बन गया तो इसे कहते हैं हम जी। क्या कहते हैं इसको? यानी यहाँ पे इसकी राइटिंग है। जी के बाद आता है एच। क्या आता है? एच। मैक्सिमम इसको एच पढ़ते हैं, एच। तो ये एच वगैरह नहीं है, एच है ये, ठीक है ना? यानी एच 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 भी नहीं है, एच, ठीक। तो ये बिल्कुल आसान राइट करना होता है, यानी दो खड़ी लकीरें और एक इस तरह टेढ़ी लकीर। और फिर तीस इसके साथ आता है हमारा, इसे कहते हैं हम आई। ये तो बिल्कुल आसान है, एक खड़ी लकीर खींचकर और इधर से अगर नहीं भी करेंगे तो भी चल जाएगा। और एक और है हमारे पास, this is J, G H I J K L. तो इस तरह हमारे कितने हो गए ये आज? छः। कितने हो गए? फिर छः। तो टोटल हम अब तक कितने लेटर्स को पढ़ चुके हैं हमारे आज के लेकर, यानी G H I J K L, L K J I H G, G H I J K L, सारा मिला के।